Hello friends, recipepitaara channel में मैं रंजू जी आप सबका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम बिना मैदा, बिना बेसन और बिना चावल के आटे से बनाएँगे बहुत ही चटपटा और बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता। केवल गेहूँ के आटे से बनाएँगे। अगर आपको अचानक से भूख लग जाती है और कुछ अच्छा खाने का मन करता है जो कि हेल्दी भी हो, तो इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है गेहूँ का आटा। गेहूँ के आटे को मैंने छान करके लिया है और दो से तीन चम्मच या तो आधी छोटी कटोरी मैंने लिया है सूजी। सूजी डालने से क्या होता है कि यह नाश्ता क्रिस्पी बनेगा। और इसी के साथ मैंने दो बड़े साइज़ के टमाटर को कट कर लिया है। टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्च ली है और दो मीडियम साइज़ के प्याज को चौकोर आकार में कट किया है। एक चम्मच के लगभग अदरक का पेस्ट है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक है, या तो सामान्यतः आप आधा चम्मच ले सकते हैं। आधा चम्मच जीरा लिया है मैंने, एक चौथाई चम्मच हल्दी का पाउडर लिया है और इसी के साथ मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके एक अच्छा सा लिक्विड तैयार करेंगे, जो कि ना ही बहुत पतला होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। इस नाश्ते को आप शाम के टाइम बना सकते हैं या तो सुबह के नाश्ते में भी बना सकते हैं। यह नाश्ता हेल्दी इसलिए है क्योंकि इसमें घर की सारी सामग्री मिली हुई है। इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जिससे आपका वज़न बढ़े या तो आपके शरीर के लिए अनहेल्दी हो, तो पूरी तरह से हेल्दी नाश्ता यह है। इस नाश्ते में इन सामग्रियों के अलावा अगर आप चाहें तो गाजर ऐड कर सकते हैं, शिमला मिर्च ऐड कर सकते हैं, तो भी यह नाश्ता बहुत ही अच्छा बनेगा। तो देखिए इस तरह से मैंने इसको मिक्स कर लिया है। अभी थोड़ा इसको और भी गाढ़ा करने की ज़रूरत है, तो थोड़ा सा पानी मैं इसमें और डालूँगी और इसको किसी भी कलछी से इस तरह से अच्छे से करेंगे मिक्स। तो इस तरह से परफेक्ट लिक्विड हो गया है रेडी। अब इस नाश्ते को कुरकुरा बनाने के लिए सबसे ज़रूरी इंग्रेडिएंट्स जो है उसको हम इसमें ऐड करेंगे। तो ये है एक चौथाई चम्मच मीठा सोडा। इससे यह पकौड़ा बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। तो इसको इस तरह से तुरंत करेंगे मिक्स। ध्यान रहे कि इस नाश्ते को रेस्ट करने के लिए नहीं रखना है, या तो आप रेस्ट करने के लिए रख रहे हैं तो जब पकौड़े को फ्राई करना है तभी इसमें मीठा सोडा ऐड करें। तो बैटर हो गया है रेडी। इधर दूसरी साइड मैंने रख दिया है तेल गरम होने के लिए। तेल को मीडियम टू हाई फ्लेम पर गरम करना है और पकौड़ों को मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्राई भी करना है। तो गरम तेल में किसी भी कलछी या बड़ा चम्मच हो तो इस तरह से घोल उठा करके थोड़ा थोड़ा तेल में डालेंगे। उतनी ही पकौड़ियों को तेल में डालें जितना कि हम आराम से फ्राई कर सकें। तो दो से तीन पकौड़ियाँ इसमें आराम से आ जाएँगी।
एक से दो मिनट बाद इन पकौड़ियों को उलटते पलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। और हाँ, इसी के साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ recipepitaara चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के घंटी को क्लिक कर ऑल बटन को प्रेस करें, जिससे जब भी मैं कोई ऐसी वीडियो आपके साथ शेयर करूँ तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो पकौड़ियाँ मुझे लग रहा है कि फ्राई हो चुकी हैं लगभग, तो एक पकौड़ी मैं आपको उठा करके दिखा रही हूँ कि कितना क्रिस्पी और कितना लाजवाब पकौड़ा बन करके रेडी हुआ है। है ना बहुत ही लाजवाब। तो इस चटपटे नाश्ते को आप अपनी मनपसंद किसी भी खट्टी मीठी तीखी चटनी के साथ गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। और गेहूं के आटे से बने हुए इस नाश्ते की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो इसी तरह से बाकी के बचे हुए बैटर से पकौड़े तल के फ्राई कर लेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।